एक बार फिर से सब प्रोग्राम अधिकारियों का एवं अन्य अध्यापक बंधुओं का और समस्त श्रोतागणों का स्वागत है आज की इस ऑनलाइन वर्चुअल ट्रेनिंग में। तो जैसा कि पिछली वीडियो के माध्यम से हमने ये सीखा था कि किस प्रकार से हम PFMS data operator ID के माध्यम से लॉगिन करके Vendors बना सकते हैं। आज हम ये सीखेंगे कि किस प्रकार से हम Vendors को मैप कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले हम लॉगिन आईडी पासवर्ड जो डाटा ऑपरेटर आईडी का है उसके माध्यम से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद हम मास्टर्स मेन्यू पे जाएंगे और इसके बाद क्लिक करने पर Vendors ऑप्शन, Vendors ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद मैनेज ऑप्शन। तो ये तीन चरणों में, तीन स्टेप्स में ये mapping का कार्य पूरा होता है, जिसमें पहले मास्टर्स ऑप्शन पे क्लिक किया और उसके बाद Vendors ऑप्शन, और Vendors ऑप्शन के बाद जो है मैनेज ऑप्शन। मैनेज ऑप्शन पर क्लिक करते ही हमारे पास जो है Vendors रजिस्टर्ड बाय मी, अगर हम यहां देखें फर्स्ट जो सर्च क्राइटेरिया हमें सामने दिखाई देता है, जिसमें पहला ही ऑप्शन हमारे पास आता है कि Vendors रजिस्टर्ड बाय मी। तो इस प्रकार से हम जो है सर्च क्राइटेरिया को ढूंढ सकते हैं कि किस सर्च क्राइटेरिया के अंडर जो है हमने अपने Vendors को मैनेज करना है, यानी कि उसके अंदर कुछ चेंजेस mapping के या कुछ अन्य तरीकों के करने हैं, तो उसके लिए पहले हमें सर्च क्राइटेरिया लगाकर Vendors को ढूंढना पड़ेगा। तो सर्च क्राइटेरिया कई टाइप के हैं, जैसे कि अगर मैं क्लिक करूं यहाँ पर एरो पे, तो Vendors रजिस्टर्ड बाय मी पहला क्राइटेरिया है सर्च करने का। दूसरा है vendors mapped but registered by others, यानी कि Vendors मेरे साथ मैप्ड तो हैं परंतु रजिस्टर उनको किसी और ने किया था, यानी कि पूरे देश प्रदेश में या पूरे जिला में या अन्य संबंधित गांव शहरों में कई प्रकार के Vendors होंगे। हर वेंडर को हम नहीं बना सकते हैं क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन द अवेलेबिलिटी किसी और शॉप को किसी और व्यक्ति ने वेंडर बनाया होगा, किसी और पीओ ने, किसी और अध्यापक ने या किसी और एजेंसी ने वेंडर बनाया होगा। तो अगर हमें लगता है कि हमें भी उसको वेंडर बनाना है अपना, तो हमें उसकी रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। उन that case जो है हमें क्या करना है, हमें जस्ट उसको सिंपली अपने अकाउंट के साथ मैप करना है, जोड़ना है। तो यही एक पर्पज है मैनेज वेंडर ऑप्शन के अंडर इन सब सर्च क्राइटेरियाज का, कि हम उन लोगों को ढूंढें जिनको हमने या तो अपने आप खुद रजिस्टर किया है या जिनको हम ऑलरेडी मैप कर चुके हैं, परंतु हम देखना चाहते हैं कि ऐसे कौन से लोग हैं जो कि रजिस्टर किसी और ने किए थे, यानी कि उनकी इन्फॉर्मेशन किसी और ने भरी थी परंतु mapping हमने अपने साथ कर दी है।
और इसके अलावा तीसरा क्राइटेरिया कि Vendors not mapped with me, ये मेन क्राइटेरिया है जिसके माध्यम से आप उन लोगों को भी अपने साथ जोड़ सकते हैं जो कि पूरे देश प्रदेश, पूरे जिला या पूरे गांव शहरों में अलग-अलग Vendors के रूप में ऑनलाइन रजिस्टर्ड है, परंतु आपके साथ वो नहीं जुड़े हैं, यानी कि Vendors not mapped with me. Me कौन? मैं, यानी कि डाटा ऑपरेटर। तो डाटा ऑपरेटर से कौन लोग नहीं मैप्ड हैं, तो उनकी लिस्ट ढूंढने के लिए आ, हमें इस तीसरे ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे तीसरे ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास लिस्ट ऑफ वेंडर जो है वो सामने आ जाएगा। आप देख सकते हैं कि कई प्रकार के Vendors के नाम और उनके अकाउंट नंबर डिटेल जो सामने आ रही हैं। Page number one two three four five six ten, कई प्रकार के Vendors हैं। अगर हम यहाँ देखें तो, अगर मैं यहाँ देख पाऊँ तो लगभग दस हज़ार के अराउंड जो Vendors हैं वो लिस्ट में यहाँ पर उपलब्ध हमारे पास होंगे। तो ऐसे दस हज़ार के अराउंड Vendors हैं जिनको हमने साथ नहीं जोड़ा है, परंतु हो सकता है कि उनकी डिटेल किसी और ने बनाई हो, जैसे कि आपके अपने इंस्टीट्यूशन के बगल में कोई और इंस्टीट्यूशन है, उसने किसी और को वेंडर बना रखा है और आप भी उसी से सामान परचेज कर लेते हैं और बाद में आपने उसको बिलिंग, उसका अमाउंट जो जनरेट करना है, बिल जनरेट करना है, तो आपको उसको पहले मैप करना पड़ेगा साथ में। तो ऐसी स्थिति में कि हम दोबारा उसकी रजिस्ट्रेशन क्यों करें, because वो तो ऑलरेडी मैप्ड है, तो उसकी रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। इन that case आपको क्या करना है, simply Vendors not mapped with me option पे क्लिक करके जो है उसकी mapping, उस वेंडर की mapping, उस वेंडर को इस लिस्ट में से ढूंढ कर उसको सिलेक्ट करके अपने साथ कर लेनी है। अब ये काम कैसे होगा? Vendors not mapped with me search criteria लगाया, उसके बाद आप जो हैं इस लिस्ट में अपने पसंद के वेंडर को, अपने सुटेबल वेंडर को ढूंढेंगे और उसके बाद जो है उस वेंडर के नाम के लेफ्ट साइड में देखिए यहां पर एक स्क्वायर बॉक्स बना है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही जो है आ, वो वेंडर सिलेक्ट हो जाएगा। तो मान लेते हैं कि मेरी पसंद का वेंडर ही वेंडर नंबर वन ही था, तो मैंने इस वेंडर के बॉक्स पर क्लिक कर दिया, तो ये मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद जो है मैं क्या करूंगा, अपनी पसंद के वेंडर को सिलेक्ट करने के बाद पेज के सबसे लास्ट हिस्से में जाऊंगा और यहां पर मैप Vendors ऑप्शन आपके सामने रिफ्लेक्ट हो रहा है, मैप Vendors. मैं इस वेंडर को मैप करने के लिए इसके मैप Vendors बटन पर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं इस बटन पर क्लिक करता हूं तो ये जो वेंडर है ये मैप हो जाएगा मेरे PFMS ID के साथ। तो जैसे मान लेते हैं कि मैंने इस पर क्लिक कर दिया मैप Vendors पर, तो क्या हो रहा है, ये मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा सामने कि selected vendor beneficiary mapped successfully, यानी कि मैंने वेंडर को सफलतापूर्वक मैप कर लिया। तो यही हमारा आज का टास्क था कि कैसे वेंडर को मैप कर सकते हैं। अब मान लेते हैं कि हमने उन सब Vendors को देखना है कि जो कि मेरे साथ मैप्ड हैं। ठीक है, तो वो दो तरीके से हो सकते हैं, या तो जिन Vendors को मैंने रजिस्टर किया है वो लोग मेरे साथ मैप होंगे, जिनको मैंने खुद रजिस्टर किया था वो लोग मेरे साथ होंगे, या फिर जिनको मैंने मैप तो कर रखा है परंतु रजिस्टर्ड बाय अदर्स है। तो देखिए जैसे कि अभी मैंने एक वेंडर को मैप किया, ये जो वेंडर था ये किसी और ने बनाया हुआ था, लेकिन मैंने इसको मैप किया है अपने साथ। तो अब क्या है, इसमें सेकंड क्राइटेरिया लगेगा कि Vendors mapped but registered by others, यानी कि वेंडर मेरे साथ तो मैप है परंतु बट रजिस्टर्ड बाय अदर, किसी और से रजिस्टर्ड इसको किया गया है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूं और अगर आप देखें तो जैसे इस क्राइटेरिया को मैंने सेलेक्ट किया तो उसके बेस पर डिटेल नीचे आ गई, जिसमें जो वेंडर अगर आप ये पहला देख पा रहे हो ये वही वेंडर है जो कि मैंने अभी अभी आपके सामने जो है जिसको अपने साथ मैप किया था। ठीक है, तो इस प्रकार से हम वेंडर जो मैप हो गए हमारे साथ हम उनको देख सकते हैं कि कौन कौन मैप हुआ। एक और वेंडर मैप्ड है तो मैं इसको भी आपको बता रहा हूं कि और जो वेंडर आपने अपने आप रजिस्टर किए मैप किए वो भी आपको दिखते हैं, और जो वेंडर आपने अभी भी मैप किया वो तो आपको अभी यहाँ दिखाई दे रहा है। अब स्थिति बीच में ऐसी आती है आपको लगता है कि नहीं अरे तो गलत मैप हो गया, तो गलती की स्थिति में जब आपसे गलती से कोई मैप हो गया आप उसको अनमैप भी कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप इस प्रकार से ही उस वेंडर को ढूंढेंगे और ढूंढने के बाद आप उस वेंडर के नाम के आगे, जैसे मान लेते हैं कि जो मैंने वेंडर भी सिलेक्ट किया ये गलत है, इसको मैंने नहीं जोड़ना है, तो मैं क्या करूंगा इसके नाम के साथ वाले बॉक्स पे टिक लगाऊंगा और उसके बाद साथ में लिखा है नीचे आके अनमैप Vendors, मैं इस बटन पे क्लिक कर दूंगा और इस बटन पर क्लिक करते ही selected vendor beneficiary unmapped successfully, यानी कि वेंडर अनमैप हो गया। और देखिए आप नीचे वो अकाउंट नंबर, वो नाम का वेंडर नहीं दिख रहा है। तो इस प्रकार से हम वेंडर को अनमैप भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के सर्च क्राइटेरिया जो पहले तीन है, वेंडर रजिस्टर्ड बाय मी, यानी कि जिनको मैंने खुद बनाया, तो वो जो रजिस्टर मैंने किए हैं अपने आप खुद इंफॉर्मेशन डालकर, नेम एड्रेस वगैरह डाल के, वो डिटेल मेरे पास दो Vendors की आ रही है जो कि मैंने बनाए हैं, मुझे कंफर्म्ड है। जिनको मैंने नहीं बनाया है, किसी और ने बनाया है, परंतु मैप जो है वो मैंने अपने साथ कर रखा है, तो उनकी लिस्ट निकालने के लिए तो वो लिस्ट इस क्राइटेरिया से निकल जाएगी, Vendors mapped but registered by others. और उसको ढूंढने के लिए यानी कि उस लिस्ट को देखने के लिए हम यहाँ नीचे देख सकते हैं। तो देखिए ये कि वेंडर है जिसको मैंने अपने साथ जोड़ा हुआ है, परंतु इसको रजिस्टर किसी और ने किया है। तीसरा case, Vendors not mapped with me, ये ऑप्शन आपको प्रोवाइड करता है वो तरीका जिसके माध्यम से आप जो है अन्य Vendors को अपने साथ मैप कर सकते हैं। जैसे कि Vendors not mapped with me पे क्लिक किया तो वही लिस्ट ऑफ यूजर आपके सामने दिख जाएंगे सारे के सारे, जो कि पूरे all over the country, all over the state जो हैं आपके पास अवेलेबल हैं।
अब इतनी सारी लिस्ट में, दस हज़ार की लिस्ट में अगर आपको लगता है कि आपकी पसंद का, आपके गाँव का वेंडर तो दिख नहीं रहा जिससे आपने सामान लेना है, क्योंकि दिख नहीं रहा because दस हज़ार की लिस्ट है तो ढूँढने में दिक्कत आ रही है। तो ऐसी स्थिति में आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा और अपने सर्च को रिफाइन करने के लिए vendor not mapped with me choose करने के बाद आप उसका अकाउंट नंबर भी यहाँ डाल सकते हैं, क्योंकि अकाउंट नंबर तो आपको कंफर्म हो ही जाएगा वेंडर से बात करके कि भाई आपका अकाउंट नंबर क्या है। उस अकाउंट नंबर को जानने के बाद उस अकाउंट नंबर को एंटर करेंगे, जैसे मान लेते हैं one two three four five six seven eight nine enter कर दिया अकाउंट नंबर। फिर सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके पास अकेले उस व्यक्ति का ही वेंडर डिटेल दिखाई देगी। यहाँ पर दस पंद्रह आपको एक पेज पर दिख रहे हैं, हज़ार दस हज़ार की लिस्ट सारी ये है। परंतु उस टाइम पे जब आप ऐसे अकाउंट नंबर डालकर सर्च करेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या है, एक ही वेंडर सामने दिखाई देगा जिसका अकाउंट नंबर ये होगा, क्योंकि एक अकाउंट नंबर के साथ जो है एक ही वेंडर जो है अटैच होता है with one unique ID of the vendor. तो आप क्या करेंगे, उस वेंडर को इस तरीके से भी सर्च कर सकते हैं अपनी पसंद के वेंडर को, और उसके बाद उसके आ, नाम के लेफ्ट साइड के कॉलम में टिक लगाकर मैप वेंडर ऑप्शन पे क्लिक करके डायरेक्टली अपने पसंद के वेंडर को भी मैप कर सकते हैं बिना ज्यादा सर्च में उलझे हुए। यानी कि 10, 15, 20, 50, 100 पेजेस के लिस्ट में नाम को ढूँढने के बजाय बेटर है अगर आपको लगता है कि मेरे पास उसका अकाउंट नंबर भी है तो आप अकाउंट नंबर डालकर डायरेक्टली भी उस वेंडर को सर्च करके अपने साथ मैप कर सकते हैं। हर एक वेंडर को जब हम मैप करते हैं तो उसकी डिटेल जो है बाद में, जैसे मैंने पहले बताया कि आप उसको अलग अलग सर्च क्राइटेरिया के बेस पर यहाँ पर ढूंढ कर जो है देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं। और इसी के साथ ही आप अन्य तरीकों से, जो मैंने आपको बताया कि अगर आपको लगता है कि वेंडर को गलती से ऐड हो गया, मैप हो गया, आप उसको अनमैप करना चाहते हैं, तो आप जो हैं वेंडर रजिस्टर्ड बाय मी या vendor mapped but registered by others पे क्लिक करके आप उस वेंडर को, कंसर्न वेंडर को जो है अनमैप कर सकते हैं। जैसे कि सर्च पे क्लिक किया और कंसर्न वेंडर को देखा, क्योंकि ये तो आपने खुद रजिस्टर किया है तो इसके लिए तो आप कंफर्म्ड है कि इसमें तो कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। परंतु इन दैट केस जब आपको लगता है कि vendors mapped but registered by others, तो यहाँ पर अगर आपको लगता है कि जैसे मान लेते हैं कि ये वेंडर जो है ये गलती से मैप हो गया है, तो आप इस पर क्लिक करके इसको अनमैप कर सकते हैं। तो अनमैप करने के लिए Vendors mapped but registered by others का कॉलम आपको जो है सर्च क्राइटेरिया जो है वो डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो आज की ट्रेनिंग में हमारे पास जस्ट ये आ, इस सेशन में ये था कि आपने जो वेंडर क्रिएशन करना सीखा तो वेंडर मैप करने का तरीका क्या है और कैसे mapping के बाद unmapping कर सकते हैं। तो कुल मिला के आज की ट्रेनिंग में बस इतना ही। धन्यवाद, थैंक यू.